नमश्कार दोस्तों असदार टिप्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है कि एक छोटे से दाग की वज़ा से आपको अपनी फेवरेट ड्रेस अलमारी में बंद करके रखनी पर गई है अक्सर ऐसा होता है कि बहुत बचाने के बाद भी हमारे कपरों पर डाग लगी जाता है भले ही ये दाग बहुत छोटे क्यों नहों लेकिन उसकी वज़़े से पूरे कपरे की शोभा बिगर जाती है और हमें मजबूरे में उस कपरे को बंद करके रखना परता है पर अगर आपको अलग अलग तरह से दाग चुराने का उपाई पता हो तो आपकी ये मुश्किल थोड़ी कम हो सकती है सबसे पहले तो ये जानना जरूरी है कि हर दाग को एक तरह से नहीं चुराया जा सकता है हर दाग को छुराने का अपना एक अलग तरीका और उपाय होता है तो आज के इस वीडियो में जानते हैं कुछ उपाय जिसे आजमाकर आप अपने कपड़ों पर लगे जिद्धी दागों को असानी से साफ कर सकते है दोस्तों अगर आपके कपरे पर पान का दाग लग गया है तो कपरे को खटी दही या मठे में भिंगो कर रख दीजिए कुछ देर बाद दाग लगी जगह को हलके हाथों से मलिए ऐसा करने से दाग हलके पड़ जाएंगे और एक दो बार इसी प्रक्रिया को करने से कपड़ों पर लगा दाग पूरी तरह साफ हो जाएगा अक्सर आइस क्रीम खाते हैं और आइस क्रीम के दाग कपड़ों पर लग जाते हैं या ग्रीस के दाग को साफ करने के लिए मिट्टी का तेल इस्तिमाल करना चाहिए मिट्टी के तेल से साफ करने के बाद कपड़े को उच्छ गुनवत्ता वाले सर्फ की मदद से गर्म पानी का इस्तिमाल कर साफ कर दे ताग चले जाएंगे लिप्स्टिक का दाग हटाने के लिए एक रूई को स्प्रिट में विंगो कर दाग लगे जगह पर रग रग रे उसके बाद उसे गर्म पानी में सर्फ डाल कर धो दे दो से तीन बार ऐसा करने पर दाग हलका परकर छूट जाएगा कोई ये वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो मिलते हैं आगले वीडियो में तब तक के लिए बबाए